भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda साहब, आपके प्रदेश अध्यक्ष लगातार अनर्गल बयान दे रहे हैं। हम आपसे यह स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि लगाम लगाइए, अन्यथा आपके जो सबसे बड़े नेता हैं, उच्च पदस्थ नेता हैं, उनके खिलाफ जहरीले और विषैले जो राजनीतिक रूप से बयान होते हैं उसका सामना करना पड़ेगा। भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda साहब, आपके प्रदेश अध्यक्ष लगातार अनर्गल बयान दे रहे हैं। हम आपसे यह स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि लगाम लगाइए, अन्यथा आपके जो सबसे बड़े नेता हैं, उच्च पदस्थ नेता हैं, उनके खिलाफ जहरीले और विषैले जो राजनीतिक रूप से बयान होते हैं उसका सामना करना पड़ेगा।
तो सुना आपने किस तरीके से JDU एमएलसी और मुख्य प्रवक्ता neeraj kumar ने jp nadda को क्या-क्या कहा। उन्होंने कहा कि आपके जो नए प्रदेश अध्यक्ष हैं हमारे नेता पर जिस तरीके से वॉर कर रहे हैं और जिन शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम भी भूल जाएंगे और हम भी वैसे जहरीले शब्दों का इस्तेमाल आपके नेता के लिए करेंगे, तो फिर आपके नेता तैयार रहेंगे और उस वक्त कंप्लेन ना करेंगे, क्योंकि हम लोग जब वॉर करना शुरू करते हैं तो फिर रुकते नहीं। और जिस तरीके से अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करते हैं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary, उसको लेकर तमाम पार्टियों को कंप्लेन रहता है। यहाँ तक कि भाजपा के अंदरूनी जो लोग हैं उन्हें भी इन शब्दों से परहेज रहता है, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पाते हैं क्योंकि वो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं। हालांकि अब JDU के प्रवक्ता ने jp nadda को लेकर एक वीडियो बना दिया है। उन्होंने कहा कि हम आपको कह दे रहे हैं, आप अपने प्रदेश अध्यक्ष को समझा लीजिए, जिन शब्दों का वो इस्तेमाल कर रहे हैं उन्हीं शब्दों का इस्तेमाल हम आपके नेता के लिए करेंगे तो फिर आपको तकलीफ होने लगेगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे The India Top. और हाँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को फॉलो नहीं किया है, नए आए हैं तो फॉलो कर लीजिए जल्द से जल्द, और यूट्यूब पर जाकर The India Top को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।